हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का chai aur Code के एक और वीडियो में, और आप सुन रहे हैं हमारी खूबसूरत सीरीज़ chai aur Backend को। सिर्फ सुनिए मत, देख लीजिए, और सिर्फ देखिए मत, थोड़ा सा काम भी कर लीजिए, फटाफट से उस बटन को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। बहुत ज़रूरी हो रहा है आजकल ये सब्सक्राइब बटन, क्योंकि स्पीड थोड़ी सी हमारी स्लो चल रही है, हमें तो थोड़ा और जल्दी ग्रो करना है। और जितनी मेहनत हम कर रहे हैं वीडियोस के लिए, थोड़ी मेहनत आप भी करिए, थोड़ा सा फैलाइए चैनल को। सब्सक्राइबर्स ज़्यादा होंगे तो हम आपके लिए और भी चीज़ें ला पाएंगे। सब्सक्राइबर्स धीरे धीरे बढ़ेंगे तो हमें लगेगा ठीक है यार, पेड कोर्सेज में ही मेहनत कर लो, पैसा तो मिल रहा है कम से कम वहाँ पे। यहाँ पे तो लोग शेयर करने में भी बहुत शर्मा रहे हैं, ऐसे मत शर्माओ, शेयर करो। अब आप कहेंगे सर इतना टाइम तो आपने शेयर और सब्सक्राइब इसी की बात करने में निकाल दिया, आप अगर कर देते तो हम नहीं निकालते। चलिए चलिए तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो में हम पढ़ाएंगे आपको aggregation pipeline। इस वीडियो के लिए सबसे ज़रूरी काम है कि आपने लास्ट वीडियो देखा हो। अगर लास्ट वीडियो नहीं देखा है या नहीं समझा है तो ये वीडियो नहीं समझ में आने वाला, दस परसेंट भी, सच्ची और ऑनेस्ट बात है। इस वीडियो का जो टारगेट है हमारा वो थोड़ा सा ज़्यादा है, पाँच सौ कमेंट्स का है, क्योंकि ये वीडियो एकदम प्रोडक्शन लेवल है और ये आपको कोई भी एस डी वन लेवल पे तो नहीं ही पढ़ाएगा। इस तरह की pipelines S D one level से लिखवाई भी नहीं जाती है ज़्यादातर, और उनसे एक्सपेक्ट भी नहीं की जाती है। ज़्यादातर आप एस डी टू या और हायर लेवल पे या स्टार्टअप्स में इस तरह के काम करते हैं, तो ये थोड़ा सा प्रोफेशनलिज्म है, बट आपको समझ में आएगा। अगर पिछला वीडियो समझ में आया तो ये हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। तो कमेंट टारगेट पूरा करिएगा और चलते हैं aggregation pipeline। चिंता मत कीजिए, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, इतना कुछ कॉम्प्लेक्स है नहीं, और हम तो कॉम्प्लेक्स होने भी नहीं देते, ठीक है। चलिए ओके, तो स्क्रीन शेयर करते हैं। अब देखिए हमारा काम है कि सब्सक्रिप्शन मॉडल तो हमें समझ में आ गया है किस तरह से। अच्छा, कुछ लोग हमेशा ही लॉगिन रहते हैं, ज्वाइन रहते हैं, देखते रहते हैं हमारे इन सबको आर्टिकल्स को, देखते भी रहना चाहिए, आ, पता लगता है मॉडल्स कैसे हैं। तो हम क्या करेंगे, अब इस सब्सक्रिप्शंस को ज्वाइन करेंगे हमारे यूज़र्स के अंदर। यही हमारा मेन काम है, इसी को बोला जाता है लेफ्ट ज्वाइन। ज्वाइन बेसिकली मतलब है कि सब्सक्रिप्शन से जितनी इन्फॉर्मेशन मिलती है उस, उस इन्फॉर्मेशन को ज्वाइन कर दो हमारे यूज़र्स के अंदर भी। तो ये हमारा मेजर मेजर काम है। अब इसके लिए क्या है, ये सीखने के लिए हमें सीखनी पड़ेगी aggregation pipelines। Aggregation pipelines पढ़नी पड़ेगी मोंगो से। आपका भी डार्क मोड है क्या कहीं पे, या आंखें ख़राब करके ही मानेंगे आप? ठीक है, अभी तक तो नहीं है, बट आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सिंपली एग्रीगेशन लिख दीजिए। एग्रीगेशन समझेंगे क्या आप? नहीं, होपफुली समझ जाए। <laughs> नहीं, नहीं समझेंगे। एग्रीगेशन, तो बेसिक एग्रीगेशन पे जाते हैं। एग्रीगेशन एक्चुअली में है क्या? तो एग्रीगेशंस, हाँ मैं एक बार डॉक्यूमेंटेशन पे जाता हूँ, वहाँ से समझना ज़्यादा अच्छा है। Mongodb database manual, Atlas database manual.
और यहाँ से आप जाएंगे तो लेफ्ट में आपको दिख जाएगा एग्रीगेशन ऑपरेशंस, यही हमारे हैं, और इसके अंदर दिखेगा आपको एग्रीगेशन पाइपलाइन। यहाँ से डॉक्यूमेंटेशन समझना थोड़ा ज़्यादा आसान है। अब एग्रीगेशन क्या होते हैं, ये pipelines होती है, कुछ नहीं स्टेजेस होती है, एक स्टेज, दूसरी स्टेज, थर्ड स्टेज, बस इसी तरह से है। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि each stage performs an operation on the input document. कहने का तात्पर्य यह है कि आपने जो भी एक स्टेज में अगर कुछ फिल्टरिंग लगा दी कि मुझे 100 नहीं मुझे 50 डॉक्यूमेंट ही सिलेक्ट करके दो किसी भी बेसिस पे, तो नेक्स्ट स्टेज के लिए वो 50 डॉक्यूमेंट ही ओरिजिनल डेटा सेट है। फिर से बताता हूँ कि अगर सपोज करिए आपके पास 100 डॉक्यूमेंट्स है, किसी कंडीशन को लगा के आपने कहा नहीं नहीं 100 नहीं अब 50 कर दो इसको, तो नेक्स्ट स्टेज में जब हम जाएंगे तो वो 50 डॉक्यूमेंट पे ही वो एप्लीकेशन होगा जो भी आप प्रोसेस करना चाहते हैं। बस यही इसका कहने का मतलब है। यहाँ पे ये भी बोल रहे हैं document that are output from a stage are pass to the next stage, बस यही तीनों चारों लाइन में इन्होंने कहा है। अब एग्रीगेशन पाइपलाइन लिखते कैसे, कुछ इस तरह से लिखते हैं कि आप ये D B dot orders dot aggregate, तो जहाँ पे भी आपको लगाना है डी बी डॉट यूजर्स में, जहाँ पे भी लगाना है वहाँ पे आप एग्रीगेट लिखिए और उसके बाद यूज़ करिए एरे। एरे के अंदर हर एक ऑब्जेक्ट एक स्टेज बनता है, तो ये एक स्टेज है, ये एक स्टेज है, ये बेसिकली अपना काम है। ठीक है, इतना तो आ गया समझ में। अब थोड़ा सा हम एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। अब हमने क्या कर रखा है, एक एग्जाम्पल ले रखा है यहाँ पे, आपको भी बताते हैं वो एग्जाम्पल। देखिए एक मैंने यहाँ पे डमी डेटा ऐड कर दिया तीन चार बुक्स का, बुक्स है यहाँ पे। अब बुक्स के अंदर क्या है, देखिए हमने बुक्स के अंदर आईडी ऑटोमेटिक एंटर होता है, बट मैंने यहाँ पे इजीली आपको समझ में आया इसलिए वन डाल रखा है। फिर मैंने टाइटल, ऑथर आईडी और जॉनरे डाल रखा है। अब ऑथर आईडी क्या है, किसी दूसरे डॉक्यूमेंट का आईडी। जैसे हमने मोंगो डेटाबेस में यूजर का भी एक आईडी होगा, तो उधर जब नया डॉक्यूमेंट बनेगा उसका भी एक आईडी होगा, तो उसको इसी तरह से ट्रीट करिएगा। यहाँ पे समझने में थोड़ा आसान है। अब देखिए ऑथर आईडी आपने हंड्रेड करा है, तो ये कहीं ना कहीं दूसरे डॉक्यूमेंट में भी मैच करना चाहिए। तो हमारा दूसरा डॉक्यूमेंट है ऑथर्स। अब ऑथर्स के अंदर क्या है, देखिए वही सेम आईडी मैच हुआ हंड्रेड, तो दोनों को मैच कराया जा सकता है, दोनों को ज्वाइन कराया जा सकता है। ज्वाइन कराते क्या होगा, जहां जहां वो ऑथर आईडी हंड्रेड होगा उसकी जगह पे ये पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट आपका उठ के और चिपक जाएगा। यही होता है लेफ्ट ज्वाइन। तो ये अपना नेम है एफ स्कॉट और ये बर्थ ईयर। लेकिन अब मुद्दे की बात यह है कि इसको ज्वाइन किया कैसे जाए। तो देखिए हम चलते हैं अपने बुक्स के अंदर। तो बुक्स के अंदर हमें क्या करना है, इस डॉक्यूमेंट को ज्वाइन करवाना है। तो हमारे पास देखिए यहाँ पे डायरेक्टली एक एग्रीगेशन की pipelines लिखने का तरीका है Mongodb एटलस में। जो भी आप Mongodb का क्लाइंट यूज़ कर रहे हैं उसमें है, स्टूडियो थ्री टी या और भी कुछ यूज़ करते हैं तो उसमें भी है। आप चाहें तो यहाँ पे भी ऐड स्टेज क्लिक करके कर सकते हैं, बट मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है कि समझाने में, बाय द वे वैसे एक चीज़ और साइड लाइन, एक साइड टॉपिक याद आया कि ये पूरी की पूरी सीरीज़ जो है एग्रीगेशन pipelines पे मास्टरी की मेरे इंग्लिश चैनल पे चल रही है, hindi चैनल पे अभी नहीं आई है, थोड़ा लेट आएगी क्योंकि हम बैक एंड पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं अभी, बट इंग्लिश चैनल पे चल रही है अभी। अगर आप वीडियो साथ के साथ देख रहे हैं तो वहाँ भी देख लीजिएगा, आपको और समझ में आएगा। और यहाँ पे क्या करते हैं, हम वापस आते हैं अपने पे, तो आप स्टेज पे भी क्लिक करके लिख सकते हैं और टेक्स्ट पे भी। अब ध्यान से देखिएगा, मैं दोबारा नहीं बताऊंगा।
कि हमारे पास जो बुक्स हैं उसके अंदर है आईडी, टाइटल, ऑथर आईडी और जॉनरे, और ऑथर्स के अंदर क्या है, नाम और डेट ऑफ बर्थ। बस दो फील्ड है हमारे पास में, ठीक है। दोनों का नाम क्या है, इसके अंदर तो सिर्फ आईडी लिख रखा है हमने यहाँ पे, लेकिन बुक्स के अंदर क्या लिख रखा है उसको हमने, ऑथर अंडरस्कोर आईडी, ठीक है। ये दोनों मैच करने हैं हमें, ठीक है। तो अब चलते हैं हमारे एग्रीगेशन बुक्स के अंदर। मैंने एग्रीगेशन पे क्लिक करा, मुझे ये स्टेजेस यहाँ से पसंद नहीं, मैं कोड लिखना पसंद करता हूँ ज़्यादा, तो टेक्स्ट में गए हम। अब टेक्स्ट में जाके यहाँ पे आपको मिलेगा अपना एग्रीगेशन पाइपलाइन लिखने का तरीका कि यहाँ आप लिख लीजिए, और यहाँ पे आपको सारा आउटपुट डॉक्यूमेंट का सैम्पल मिलता है। अब देखिए एग्रीगेशन पाइपलाइन जब आप लिखते हैं ना, तो इसमें आपको बहुत सारे फिल्टर्स मिलते हैं। देखिए ये हो गई हमारी फर्स्ट पाइपलाइन, ये हो गई हमारी सेकंड पाइपलाइन, ये हो गई हमारी थर्ड पाइपलाइन। बस इसी तरह से pipelines लिखी जाती है, ठीक है। ज़्यादा डिफिकल्ट तो था नहीं। अब फर्स्ट पाइपलाइन के अंदर क्या करना चाहते हो, देखिए अक्सर तो फर्स्ट पाइपलाइन यूजुअली जो लिखी जाती है वो लिखी जाती है कुछ इस तरह से कि मैच वहाँ पे हो। मैच के अंदर क्राइटेरिया आप लिख सकते हो वेयर क्लॉज की तरह कि सपोज करिए मुझे इसी यूज़र नेम का कोई फाइंड करना है तो वो यूज़र नेम वाले फाइंड कर लो सारे, या जो भी आपको लिखना हो तो मैच लिख देते हैं। अ, हमें को अभी मैच लिखने की जरूरत नहीं, हमें सिर्फ देखना है कि दोनों ज्वाइन कैसे होते हैं डॉक्यूमेंट। तो उसके लिए यूज़ आता है अपना लुकअप। लुक अप, हाँ जी ये स्टेज है। अब लुकअप के अंदर देखिए कुछ फील्ड्स हैं आपके पास। फ्रॉम, कहाँ से लुकअप करूँ मैं, मतलब कौन सी टेबल ज्वाइन करनी है ये तो बताओ। अब टेबल तो नहीं बोलेंगे यहाँ पे, डॉक्यूमेंट बोलेंगे उसको, बट मुझे पता है कि मैंने रख रखा है ऑथर्स के अंदर, तो ये हो गई हमारी ऑथर्स। तो ऑथर वाला जो डॉक्यूमेंट है, अभी मैं बुक्स में हूँ, ऑथर वाले पे ज्वाइन कर लो। कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं। लोकल फील्ड कौन सा है, लोकल फील्ड, अरे मुझे पता है, मैंने अभी तो बताया आपको, authors underscore I D, author underscore I D, authors नहीं है, ऑथर अंडरस्कोर आई डी, इस नाम से मैंने मेरे डॉक्यूमेंट में रख रखा है, तो ये लोकल फील्ड हुआ मेरे लिए। फॉरेन फील्ड, जो दूसरे डॉक्यूमेंट जो आपने बताया ऑथर्स, वहां जाके कैसे देखूं, कुछ बताओ तो सही मुझे। तो वहां पे आपको कुछ नहीं करना है, वहां पे मैंने फील्ड कौन सा रख रखा है वो है अंडरस्कोर आईडी। ओके, अब देखिए ये जो रिजल्ट है फाइनल वाला, इसको आप क्या नाम देना चाहते हैं। मैं हो सकता है टेस्ट नाम दूं, वैसे तो कोई अच्छा नहीं है टेस्ट नाम, बट इससे होगा क्या। अब इससे हुआ क्या, यहाँ पे मैं जैसे ही आया तो देखिए आपके पास क्या आया कि मैंने उसका नाम दिया टेस्ट, तो आपके पास टेस्ट का एरे आता है। देखिए जितनों को डेटा स्ट्रक्चर समझ में आता है ना, अब उसके लिए कोई कोर्स लेने की जरूरत नहीं है। डेटा स्ट्रक्चर से मतलब कि आपके पास रिटर्न वैल्यू कैसे आ रहा है, क्या वो एरे है, क्या वो ऑब्जेक्ट है, क्या वो वेरिएबल है, तो, तो आपका काम हो जाएगा आसान। डेटा स्ट्रक्चर्स को कभी मत भूलिएगा, डेटा टाइप्स को कभी मत भूलिएगा। तो देखिए हमें डेटा टाइप क्या मिला है, एरे। एरे के अंदर फर्दर एक ऑब्जेक्ट मिला है, तो फर्स्ट वैल्यू हमारे काम की है, हमेशा फर्स्ट वैल्यू ही काम की होती है मोस्टली इस केसेस में। तो आपके पास यहाँ पे क्या आ गया, आईडी, नेम, तो एज इट इज वो डेटा था उठ के यहाँ आ गया और चिपक गया। अब देखिए कई तरीके हैं कि इस डेटा को आप मैनिपुलेट कैसे कर सकते हो। कई जगह एरे में ही रखा जाता है, जैसे फर्दर आपको कुछ पूछना हो एरे से कि इस एरे के अंदर ये वाली वैल्यू भी है क्या, तो आप इजीली पूछ सकते हो, उसके भी pipelines ऑपरेटर्स हैं बेसिकली। बट अगर आपको टेस्ट नहीं पसंद आता, जैसे मुझे पसंद आता है कि इसको मैं बोलूँगा क्या, ऑथर या फिर इसको बोल देते हैं ऑथर अंडरस्कोर डिटेल्स, डिटेल्स, ठीक है। तो अब उस एरे का नाम क्या हो गया, टेस्ट की जगह यहाँ पे हो गया ऑथर अंडरस्कोर डिटेल, थोड़ा बेटर है। अब लेकिन अगर आपको लगता है कि यार ये जो वैल्यूज़ है ना, मैं तो एरे में नहीं रखना चाहता, तो आपके पास दो तीन ऑप्शन है कि इस पूरे के पूरे लुकअप की जो वैल्यूज़ को आप एक वेरिएबल में स्टोर करा दो, और आपको पता है कि आपको एरे चाहिए वापस रिटर्न में, तो आपको एरे ही मिल रहा है लुकअप के बाद। आ, ये जो ऑथर डिटेल्स है इसको किसी वेरिएबल में स्टोर करा सकते हैं और फिर एरे का फर्स्ट वैल्यू जीरो था आइटम रिटर्न कर देना। बट नहीं, मुझे तो नहीं, मुझे तो कुछ और बताओ फैंसी जैसा। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आपके पास सेकंड पाइपलाइन भी अप्लाई करने का ऑप्शन है। सेकंड पाइपलाइन में आप एक और मेथड यहाँ पे यूज़ कर सकते हो जिसका नाम है ऐड फील्ड्स। ऐड फील्ड्स क्या करता है, नए फील्ड्स ऐड करता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपने क्या करा, फर्स्ट नेम लिया, लास्ट नेम लिया, लेते हो क्लास में कई बार, तो उसके अंदर क्या करते हो कि मुझे फुल नेम चाहिए तो फुल नेम ने दोनों को कंबाइन कर देते हो। अब फुल नेम फील्ड डेटाबेस में थोड़ी एग्जिस्ट करता है, आपने कैलकुलेट कर दिया। इसी तरह से ऐड फील्ड क्या करता है, नए फील्ड्स ऐड कर सकता है। तो सपोज करिए आप नया फील्ड ऐड करना चाहते हैं, तो ये लीजिए आपने नया फील्ड ऐड कर दिया ऑथर अंडरस्कोर डिटेल्स। अब ये फील्ड बनेगा कैसे, तो उसके लिए आप ये सारी वैल्यूज़ यहाँ पे हटाइए और इसको बोल दीजिए अगर इवेलुएट करना, कैलकुलेट करना उसको, तो ये लीजिए, ये कैलकुलेशन का हम यहाँ लॉजिक देंगे। क्या लॉजिक है हमारे पास में कि आप फर्स्ट एलिमेंट चाहिए मुझे उस एरे का, तो एक दो प्रॉपर्टीज़ है एक्चुअली में, एक तो नहीं। तो पहला आप दे दीजिए कि उसको फर्स्ट, फर्स्ट एक्सप्रेशन चाहिए मुझे एरे का, कहाँ से चाहिए, तो, तो मुझे चाहिए इस ऑथर डिटेल्स फील्ड्स में से, तो इसको कॉपी करते हैं क्योंकि फील्ड है ये, तो इसलिए उसके पीछे मैं डॉलर साइन लगाऊंगा। ये लीजिए इस फील्ड में से चाहिए मुझे, तो फर्स्ट वैल्यू आपको मिल जाएगी ऑथर डिटेल से। अब यहाँ देखोगे आप तो देखिए अब क्या मिल गया आपको, सीधे फर्स्ट वैल्यू आ गई, तो आ गई आपके पास ये सीधा ऑब्जेक्ट। अच्छा एक और, और भी बहुत तरीके हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक यही है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे क्या यूज़ कर सकते हो, आप यूज़ कर सकते हो इसकी जगह डॉलर और इसके बाद एक आता है एरे, एरे एलिमेंट एट। यहाँ पे क्या होता है, एरे एलिमेंट एट देना के बाद तो आप क्या कर सकते हो, इसको सेलेक्ट करके इसको प्लेस कर दो एरे के अंदर और इसको बोल दो कि देखिए इस फील्ड में से लेके आओ कौन सी वैल्यू, जीरोथ वैल्यू। हो सकता है आपको फर्स्ट वैल्यू चाहिए, सेकंड वैल्यू चाहिए, अभी हमें जीरोथ वैल्यू चाहिए। तो देखिए रिटर्न करने के काफ़ी तरीके हैं और आपको समझ में भी आ गया कि देखिए एग्रीगेशन पाइपलाइन इतना भी कॉम्प्लेक्स नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए कि कितने तरह की चीज़ें हैं। वो मैं मेरी जो मेगा सीरीज़ चल रही है मेरे इंग्लिश चैनल पे, वहाँ पे मैं बता भी रहा हूँ। बट फिर भी अगर किसी को लगता है कि नहीं मुझे तो और भी जानना है कि ये लुकअप आपने बता दिया, ऐड फीड आपने बता दिया, पॉपुलेट भी एक होता है, प्रोजेक्ट भी एक होता है, तो और क्या-क्या हो सकते हैं, तो आप जाइए स्टेज पे और क्लिक करिए ऐड स्टेजेस पे और ये रहा आपके पढ़ने के लिए material, add fields, bucket, bucket auto, cool stats, बस स्क्रॉल करते जाइए, एक एक करके सबको पढ़ लीजिए। वैसे तो ज़्यादा अच्छा ही रहता है कि आपको सिचुएशनल बेस पे पढ़ें तो ज़्यादा अच्छा होगा, तो बट सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। काफ़ी मैं इनमें से और भी पढ़ा दूंगा। अब जैसे सपोज करिए आपको प्रोजेक्ट के बारे में नहीं पता, तो थोड़ा सा आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं कि कैसे कैसे फील्ड्स रिटर्न करता है, क्या होता है, हम यूज़ करने वाले हैं। अगर आपको देखिए मैच के बारे में पता करना है तो आप यहाँ से ही पढ़ सकते हैं, वरना सबसे बेस्ट क्या है, <laughs> डॉक्यूमेंटेशन है, कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं। तो सर्च करिए कि सपोज करिए मुझे अब प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ना है, तो डॉलर प्रोजेक्ट और हिट करिए एंटर और एग्रीगेट वाला प्रोजेक्ट पढ़ लीजिए। दो मिलेंगे आपको, ये रहा एग्रीगेशन वाला, कई बार दो मिलते हैं। <laughs> तो एग्रीगेशन वाला प्रोजेक्ट पढ़ लीजिए जाके कि ये क्या कर रहा है। तो ये क्या करता है, पासेस अलॉन्ग द डॉक्यूमेंट, अरे कहाँ चला गया, ये रहा, सॉरी <laughs> कई बार चला जाता है। Passes along the document with the requested field to the next stage in the pipeline. The specified fields can existing field from the input document और न्यूली कंप्यूटेड फील्ड। बेसिकली कहना क्या चाह रहा है कि आपके डॉक्यूमेंट में बहुत सारे फील्ड्स हैं, अब आप जो जो फील्ड्स बोलोगे सिर्फ वो ही मैं रिटर्न करूंगा। ठीक है, ये प्रोजेक्ट है। uh, वैसे मैंने काफ़ी इंग्लिश चैनल पे समझाया है इसको, आपको अच्छा लगे तो देख लीजिएगा, वरना अब हम चलते हैं हमारे काम पे। अब काम क्या करना है कि ये जो यूज़र्स है ना, इसमें से काफ़ी डिटेल चाहिए। तो देखिए कवर इमेज मुझे चाहिए, प्रोफाइल इमेज चाहिए, यूज़र नेम चाहिए, बट हमारे पास और भी फील्ड्स हैं बहुत सारे। ये अपडेटेड एट ये नहीं चाहिए, क्रिएटेड एट नहीं चाहिए, रिफ्रेश टोकन पासवर्ड नहीं चाहिए, कवर इमेज चाहिए, अवतार चाहिए, फुल नेम चाहिए, ईमेल भी चलिए ले लेते हैं, यूज़र नेम भी चाहिए। उसके बाद यहाँ से इसको ज्वाइन करा के लाएंगे तो दो चार नए फील्ड भी डालेंगे हम, अभी इवैल्यूएट करेंगे, अभी बताऊंगा आपको कैसे कैलकुलेट करते हैं। बट उन फील्ड से फाइनली कैलकुलेट होना चाहिए कि आपके कितने सब्सक्राइबर्स हैं। तो क्या करना पड़ेगा, चैनल्स के डॉक्यूमेंट इकट्ठे करूंगा, काउंट कर लूंगा, फिर सब्सक्राइब्ड मैंने कितनों को सब्सक्राइब कर रखा है, तो क्या करूंगा, सब्सक्राइबर्स उठाऊंगा और काउंट कर लूंगा। और ये भी एक कैलकुलेट करूंगा, क्योंकि आपने कई बार यूट्यूब पे गए होंगे तब आपने देखा होगा कि आप अगर लॉग्ड इन हैं तो आप क्या देखते हैं कि अगर आप जिस चैनल पे गए उसको सब्सक्राइब कर रखा है तो तो सब्सक्राइब्ड लिखा हुआ आता है, वरना आता है रेड कलर में सब्सक्राइब कर लो। तो आपने अगर तक अभी तक नहीं किया तो हमें भी कर लो। तो वो कैलकुलेशन कैसे होती है वो भी बताऊंगा। अब ये थोड़ा सा कैलकुलेशन हो सकता है हल्की सी आपको एडवांस लगे, बट थोड़ा पेन तो होना चाहिए ना, नई चीज़ें सीख रहे हैं, थोड़ा तो पेन बनता है। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे कोड बेस की तरफ। By the way code base में मैंने सारी चीज़ें फिक्स कर दी जो मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको डिस्कस कर दिया था कि मोस्टली जो छोटा मोटा टाइपोज वगैरह है वो सब मैंने कर दिया। अगर आपके कुछ नहीं चले, कुछ हम जब खेलेंगे पोस्टमैन के अंदर कुछ नहीं चल रहा है, कुछ नहीं यूज़ हो रहा है, तो उस टाइम भी फिक्स कर देंगे, वरना मेजरली आपको पता है आप कैसे फिक्स करना है। मेरा गोल ये नहीं था कि आपको मैं रट्टा करवाऊँ एकदम या प्रोजेक्ट एकदम ऐसा दे दूँ कि आप प्रेजेंट कर दो आप कॉलेज में, नहीं। मेरा गोल था आपको मैं डेवलपमेंट सिखाऊँ, किस तरह से चीज़ें बनती है, किस तरह से, ताकि ये फ्यूचर नॉलेज, फ्यूचर यूजेज आपके काम में आए। तभी तो अच्छे डेवलपर बनोगे, वरना तो रट्टा मारोगे और फिर कहोगे सर ने अच्छा नहीं पढ़ाया, सर ने तो पढ़ाया था। ठीक है, अ, चलते हैं। अब इसको नाम देते हैं हम गेट यूज़र चैनल प्रोफाइल। अब गेट यूज़र चैनल प्रोफाइल को हम देते हैं। अच्छा, आप क्यों प्रॉब्लम में आए? एक्सपोर्ट, अच्छा आपका मैंने सिंटैक्स पूरा नहीं लिखा। <laughs> ठीक है, अ, पहले सिंटैक्स पूरा लिख लेते हैं फिर करते हैं चर्चा। ये हो गया हमारा असिंक, और असिंक के बाद ये रिक्वेस्ट, और रिक्वेस्ट, और ये रिस्पॉन्स, और ये हमने किया। ठीक है, आप तो खुश हैं आप? ओके।
इसको एक्सपोर्ट भी कर देते हैं, वरना बाद में भूल जाएंगे। ये लीजिए एक्सपोर्ट भी कर दिया। अब देखिए क्या है, जब आप किसी भी चैनल की प्रोफाइल आपको चाहिए तो आप यूजुअली क्या करते हो, उस चैनल के यूआरएल पे जाते हो, जैसे स्लैश चाय और कोड पे, एट द रेट चाय और कोड, जो भी उनका तरीका है ले जाने का। तो उसी तरह से हमें भी चाहिए। तो हमें क्या यूज़र मिलेगा, रिक्वेस्ट बॉडी से नहीं पैराम्स से, यानी कि उसके यूआरएल से। तो क्या निकालना है यूआरएल से, उसका यूज़र नेम निकाल लो। तो ये लीजिए कॉन्स्ट, और ये लीजिए हमने डीस्ट्रक्चर कर लिया यूज़र नेम को। तो चलिए सबसे पहला काम तो हमारा आ गया यूज़र नेम। अब क्या ये यूज़र नेम एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है? अभी आपने कोशिश करी है कि पैराम्स से उसको निकाल लूँ, बट हो सकता है पैराम्स एम्प्टी हो, या फिर हो सकता है कुछ अजीब सा ही हो जो हमें नहीं चाहिए। बेसिकली मोटी मोटी बात तो है कि कुछ यूज़र नेम होना चाहिए, तब तो मैं क्वेरी करूँगा ना, वरना तो कहाँ ही क्वेरी करूँगा। तो चेक कर लो, एक कंडीशन लगा लेते हैं, इफ़ कोई यूज़र नेम नहीं है, ये लीजिए यूज़र नेम नहीं है, और इसको हम क्या है ट्रिम भी कर लेते हैं, अगर है ऑप्शनली तो ट्रिम, वरना अगर हुआ ही नहीं तो अनडिफाइंड का ट्रिम कैसे करोगे। <laughs> तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शनली अनचेन ही करना उसको। तो हम थ्रो कर देते हैं एक error, throw new A P I error. A P I error क्या दें, 400 दे दें। वैसे तो यूजुअली ये डिफाइन होता है कि इसमें ये देना, इसमें ये देना, ये काफ़ी डिस्कशन डिबेट है, बट अभी के लिए दे देते हैं यूज़र नेम इज़ मिसिंग। ठीक है, अभी तक तो काम हो गया। अब यहाँ पे अगर मैं पहुँचा तो एक्सपेक्ट करता हूँ कि मेरे पास यूज़र नेम होगा। ओके, अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यूज़र नेम से सबसे पहले अपना डॉक्यूमेंट फाइंड कर लेते हैं। एक क्वेरी चलाते हैं user dot find by I D, उसमें यूज़र नेम दे देते हैं, वेयर क्लॉज अपने आप लग जाएगा कुछ इस तरह से कि user dot find, find by I D नहीं, हम फाइंड देते हैं, और फाइंड के अंदर वेयर क्लॉज कुछ इस तरह से लगाते हैं। और क्योंकि हमारे डेटाबेस में भी है यूज़र नेम, यहाँ पे भी है, तो हम यूज़र नेम दे देते हैं। ठीक है, अच्छी सोच है, कोई बुराई नहीं है इसके अंदर। आ, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि आप डेटाबेस से एक बार यूज़र लोगे पूरा, फिर उसकी आईडी के बेसिस पे एग्रीगेशन लगाओगे, इतनी ज़रूरत है नहीं करने की। आप डायरेक्ट ही एग्रीगेशन पाइपलाइन लगा सकते हो, क्योंकि मैंने आपको बताया था मैच फील्ड होता है वहाँ पे, तो वो ऑटोमेटिकली सारे डॉक्यूमेंट्स में से सिर्फ एक डॉक्यूमेंट फाइंड कर लेगा, वही मैच का काम है। तो हम थोड़ा सा यहाँ पे सेविंग कर लेते हैं, ऐसे भी करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, बट हम जब एक, एक साथ सारा काम कर सकते हैं तो एक साथ ही कर लेते हैं। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे सीधा बोलते हैं कि यूज़र जो है हम यहाँ पे एग्रीगेशन पाइपलाइन लगाएंगे। तो ये एग्रीगेट हो गया हमारा। एग्रीगेट एक मेथड है जो कि एरे लेता है, एरे के अंदर फर्दर pipelines इस तरह से लिखी जाती है, first pipeline, second pipeline, third pipeline, जितनी आपको लिखनी है आप लिखिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी लिखेंगे। अब क्योंकि डेटाबेस का बात है तो डेटाबेस कहाँ पे है? हाँ जी, कब तक सोफे पे ऐसे लेटे रहेंगे, बताइए ना, उठ के टाइप तो कर लीजिए बैठे बैठे। कहाँ पे है डेटाबेस, लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। ओके, अब इसके पूरे का पूरा जो रिजल्ट है उसको हम यूज स्टोर कर लेंगे एक चैनल में। अब अभी जस्ट हमने देखा कि इस तरह से हम काम करते हैं, आपको लेके चलते हैं। तो हमारे पास जो वैल्यू आती है एक्चुअली में, हमने तो यहाँ पे कन्वर्ट कर ली थी, मैंने लिखा था, शायद मैंने डिलीट कर दी, बट आपने देखा था वैल्यू जो आपके पास आती है वापस एग्रीगेट पाइपलाइन लिखने के बाद, वो एरेज आते हैं एक्चुअली में। तो ये ध्यान रखिएगा कि आपके पास एरेज आते हैं, उसको किस तरह से हैंडल करते हैं वो भी हम देखेंगे अभी। अभी चलते हैं वापस, इस पर हम और चर्चा करेंगे डेटा टाइप कैसे क्या होता है। अभी हम आते हैं एग्रीगेशन पे।
First pipeline, first pipeline क्या है? हमारे पास मैच फील्ड की पाइपलाइन है। अब मैच फील्ड को क्या चाहिए होता है? इसको चाहिए कि कैसे मैच करूं। तो हमारे पास है यूज़र नेम, इसको मैच कर लो अपने यूज़र नेम से, ठीक है। वैसे तो मैं डायरेक्ट भी पास कर सकता था, बट मैं इसको optionally dot to lower case इसको कर देता हूँ, ताकि, क्योंकि मुझे पता है मैंने सारे यूज़र नेम लोअर केस में रखे हैं। ऑप्शनली इसलिए क्योंकि वो सेफ्टी का मेजर है, वैसे तो आपको करने की ज़रूरत नहीं है, अगर यहाँ पे पहुँचे हो तो यूज़र नेम है ही, बट फिर भी किसी कारण से अगर यूज़र नेम नहीं मिला तो, तो ऑब्वियसली बात है इस चैनल में ज़ीरो वैल्यूज़ आएगी, कुछ भी नहीं आएगा, uh, तो वहाँ पे मैं चेक कर लूँगा केस, बट इसलिए सावधानी हमेशा अच्छी है, इसमें कोई बुराई नहीं है। तो आपने अभी यहाँ पे फ़िल्टर कर लिया अपना एक डॉक्यूमेंट, ठीक है। अब मेरे पास एक डॉक्यूमेंट है बस। अब उस डॉक्यूमेंट के बेसिस पे मुझे करना है लुकअप, ठीक है। आप सपोज करिए कि आप यहाँ पे पहुँच गए, अब आपके पास सिर्फ एक यूज़र है ये chai aur Code। अब chai aur Code के सब्सक्राइबर्स कितने हैं वो मुझे फाइंड करना है, ठीक है। तो चलते हैं chai aur Code के यूज़र कित-, सब्सक्राइबर कितने हैं वो फाइंड करते हैं। तो उसके लिए क्या लगेगा, हमने अभी जस्ट पढ़ा लुकअप लगेगा। तो हम लगाते हैं यहाँ पे अपना लुकअप, डॉलर लुकअप, ये लीजिए। अब लुकअप को क्या है, दो तीन फील्ड चाहिए होते हैं जो अभी हमने देखे। ओके, सबसे पहला फील्ड फ्रॉम, कहाँ से देखना चाहते हो, तो फ्रॉम मैं देखना चाहता हूँ, उप्स वापस आ जाइए ऊपर, ये लीजिए फ्रॉम सब्सक्राइबर। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले जाता हूँ अपने मॉडल के अंदर, सब्सक्रिप्शन मॉडल के अंदर, और बोल देता हूँ कि मुझे चाहिए सब्सक्राइबर। तो आपको ध्यान है सब्सक्रिप्शन इसी नाम से आपका बनेगा सारा, ये सब्सक्रिप्शन कॉपी कर लेते हैं। अब अगर आपने मेरी पुरानी बातें पढ़ी होगी तो उस मॉडल का नाम क्या होगा यहाँ पे आप कमेंट सेक्शन में लिख पाएंगे। पॉज करिए वीडियो और लिखिए। हाँ जी, तो सारी चीज़ें क्या हो जाती है मॉडल में, लोअर केस में कन्वर्ट हो जाती है और सबके सब प्लूरल हो जाती है। तो इस मॉडल में से देखो दो फील्ड और हमें यहाँ पे लगाने थे, फॉरेन फील्ड, लोकल फील्ड ये। आ, तो हम नेक्स्ट लगाते हैं अपना लोकल फील्ड। फॉरेन फील्ड लगाएं पहले, कुछ भी लगा लीजिए। चलिए लोकल फील्ड लगा लेते हैं। लोकल फील्ड, लोकल फील्ड क्या है, अंडरस्कोर आईडी, ठीक है, अंडरस्कोर आईडी से देखना है। अब ये फॉरेन फील्ड कहाँ पे होगा, ये वाला फॉरेन फील्ड प्रेजेंट, तो ये हम लगाते हैं फॉरेन फील्ड। अब आपको याद है हमने काफ़ी पिछले वीडियो में डिस्कस करा था कि उसके चैनल को सेलेक्ट कर लीजिए। जब आपने चैनल को सबको सेलेक्ट कर लिया है तो आपको मिलेंगे सब्सक्राइबर्स, ठीक है। अब उसको बोलना क्या है, तो लास्ट के अंदर एज हम लगाते हैं, ये लीजिए एज, और इसको जो भी आपको बोलना है, जो भी आप नाम देना है वो दे दीजिए। ओके, तो ये हो गई हमारी फर्स्ट पाइपलाइन जहाँ पे हमने फाइंड कर लिया उसके सब्सक्राइबर्स। अब चलते हैं वापस से। तो देखिए चैनल्स को सारे सेलेक्ट करके, अभी तक मैंने काउंट नहीं कराया उसको, काउंट भी करेंगे, बट अभी हमारे पास उसमें सारे चैनल्स आपके सब्सक्राइबर्स फाइंड हो गए हैं। तो एक काम तो हो गया हमारा कि अब आपको सारे मिल गए कि आपके कितने सब्सक्राइबर हैं। अब मैंने कितने सब्सक्राइब किए हैं वो भी तो निकालना है। तो उसको निकालने के लिए हमें पता है, हमने पिछले वीडियो में काफ़ी डिस्कशन किया है उसका। तो एक और लुकअप हम लगा लेते हैं यहाँ पे। तो एक और पाइपलाइन हम लगा लेते हैं और उसके अंदर क्या करेंगे, वापस से वही लुकअप, लुक, ये लीजिए लुकअप। लुकअप को ये सारे फील्ड चाहिएंगे, तो इन सारे फील्ड को हम कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, कर लीजिए, कहाँ दिक्कत है। तो फ्रॉम सब्सक्रिप्शन से ही करना है, ठीक है। लोकल फील्ड क्या है, अंडरस्कोर आईडी है, लेकिन फॉरेन फील्ड क्या है, हम्म, अब फॉरेन फील्ड हमारे पास क्या है, वो ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है हमारा क्या है, सब्सक्राइबर। तो हम इसको कॉपी करते हैं और इस बार चेंज कर लेते हैं कि फॉरेन फील्ड हमारा है सब्सक्राइबर। अभी जो सब्सक्राइबर आपने किया है तो आपके पास क्या मिला है, वो सारी चीज़ें जो कि मैंने सब्सक्राइब कर रखी है। तो इसको हम नाम दे देते हैं कुछ सब्सक्राइब्ड टू, ईजी रहेगा समझने में कि सब्सक्राइब टू मैंने किसको सब्सक्राइब कर रखा है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा हमें क्लैरिटी देगा। सब्सक्राइब्ड टू वो है जो हमने यहाँ पे लिख रखे हैं, ये वाले सब्सक्राइब्ड, मैंने भी तो सब्सक्राइब करा होगा किसी ना किसी को, तो वो सारे के सारे सब्सक्राइब टू में आ गए। ओके, अब क्या करना है, अब हमारे पास क्या है, ये दोनों फील्ड्स हमारे पास आ चुके हैं, बट ये दोनों फील्ड्स अलग-अलग हैं। अब इन फील्ड्स को हमें ऐड भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या होता है, एक और पाइपलाइन हम यहाँ पे लिख सकते हैं। देखिए pipelines हम काफ़ी लिख रहे हैं, लेकिन बड़ी है, लेंदी है, लेकिन कॉम्प्लेक्स नहीं है। अब अपने पास क्या होता है, एक ऐड फील्ड नाम से एक और हमारे पास ऑपरेटर होता है। ये क्या करता है कि जितने भी हमारे पास ये वैल्यूज़ है इनको तो रखेगा ही रखेगा, बट एडिशनल फील्ड्स ऐड कर देगा, ठीक है। यही तो हमें करना है ताकि एक ही ऑब्जेक्ट में हम सारा डेटा भेज दें। तो एडिशनल फील्ड्स क्या क्या ऐड करने हैं, देखिए पहला तो मुझे करना है सब्सक्राइबर्स काउंट, ठीक है। अब सब्सक्राइबर्स काउंट कैलकुलेट कैसे होगा, देखिए अभी तक आपने क्या करा, इस पाइपलाइन के अंदर आपने सारे डॉक्यूमेंट्स को इकट्ठा करके रख लिया है। तो हमारा जो फील्ड है ना सब्सक्राइबर्स, इसको हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। कैलकुलेट कैसे होता है, बहुत ही आसान है। अगर आपको सारे डॉक्यूमेंट्स कैलकुलेट करने हैं, काउंट करने हैं कितने हैं, तो आपके पास एक साइज नाम से यहाँ पे होता है, होना तो चाहिए, हाँ जी है, सजेशन नहीं आ रहा। तो आपको क्या करना है, उस फील्ड में से करना है, तो ये सब्सक्राइबर्स वाले फील्ड में से कैलकुलेट करना है, बट इसके साथ डॉलर यूज़ करिएगा क्योंकि वो फील्ड है अब। तो ये तो आ गया आपका सब्सक्राइबर्स का काउंट, ठीक है। अब हमें एक और फील्ड ऐड करना है यहाँ पे, दूसरा फील्ड कौन सा है, सब्सक्राइब्ड टू का काउंट, तो वो भी हम ले लेते हैं यहाँ पे। तो इसको बोल देते हैं चैनल या channels subscribed to count, channels, channels subscribed to count, ठीक है। आपको भी शायद डॉग्स की आवाज़ आ रही होगी, क्या कर सकते हैं, आ रही है तो आ रही है, <laughs> लेट नाइट का यही है, ठीक है। काइंडली इग्नोर करिएगा, और तो कुछ कह नहीं सकते। चैनल्स सब्सक्राइब्ड टू काउंट, ठीक है। अब इसको कैसे निकालेंगे, इसमें से निकालेंगे, इस फील्ड में से। वापस से सेम कहानी करेंगे कि मुझे सिर्फ साइज़ चाहिए जी उस फाइनल फील्ड के अंदर, पूरे का लेके मैं क्या करूँगा डॉक्यूमेंट्स का साइज़ दिखाइए, और कहाँ से आपको काउंट करने हैं वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट, उनका साइज़ काउंट करना है, तो डॉलर ऐड करिए और सब्सक्राइब टू, ठीक है। तो अब हमने क्या करा है, बेसिकली हमने वो सारी जो गणित हमें लगानी थी पिछले वीडियो से वो हमने लगाई और सब्सक्राइबर्स निकाला, चैनल्स निकाला और फिर हमने नेक्स्ट पाइपलाइन के अंदर क्या करा, देखिए आपके पास बाकी सब इन्फॉर्मेशन तो थी ही, मैं आपकी कुछ दो इन्फॉर्मेशन और ऐड कर देता हूँ यहाँ पे। तो दो इन्फॉर्मेशन मैंने और इंजेक्ट कर दी और इस डॉक्यूमेंट को और थोड़ा सा बड़ा कर दिया। बस इतना ही काम किया मैंने अभी तक। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है, आपने इन्फॉर्मेशन बड़ी तो कर दी है लेकिन अब उसको प्रोजेक्ट भी तो करना पड़ेगा। अच्छा एक चीज़ तो हम भूल ही गए, इससे याद आया कि हमने ये सब तो कर लिया कि सब्सक्राइबर काउंट वगैरह, लेकिन ये जो बटन है इसका तो ख्याल अभी तक रखा ही नहीं कि आपको सब्सक्राइब दिखाना है कि सब्सक्राइब्ड दिखाना है। तो वो क्या होगा, हम क्या करेंगे, फ्रंट एंड वाले को एक ट्रू एंड फॉल्स मैसेज भेज देंगे और उसके बेसिस पे वो कैलकुलेट कर लेगा कि अगर ट्रू है तो सब्सक्राइब्ड है और नहीं है तो ठीक है। अब इसके लिए आपको थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। आ, मैं आपको बताता हूँ कैसे करते हैं, पहले एक बार लिख लेते हैं फिर आपको थोड़ा सा पढ़ने के लिए देंगे। हाँ थोड़ा तो आपको भी देंगे ना कि कैसे काम करना है। तो उसको बोलते हैं इज सब्सक्राइब्ड, सब्सक्राइब्ड, ठीक है। अब इज सब्सक्राइब्ड कैसे कैलकुलेट होगा, उसके लिए हमें चाहिए एक कंडीशन। ये लीजिए आ गया कंडीशन। कंडीशन क्या है, कंडीशन में आपके यूजुअली तीन पैरामीटर्स होते हैं। एक तो इफ, जहां पे आप कंडीशन लिखते हो, देन और एल्स। अगर ट्रू है तो देन और अगर फॉल्स है तो एल्स, ठीक है। तो पहला पार्ट हम लिखते हैं इफ के अंदर। तो ये लीजिए आपका इफ कैलकुलेट कैसे होता है, तो ये इफ इस तरह से कैलकुलेट होगा। मैं एक बार यहाँ पे इसको बड़ी स्क्रीन पे ले लेता हूँ फुल ताकि दिखे हमें। तो इफ कैलकुलेट कैसे होगा, इफ के लिए मैं चाहता हूँ ये पता करना, क्योंकि मुझे ये देखना है बेसिकली, तो आपके पास जो डॉक्यूमेंट आया ना सब्सक्राइबर्स, उसमें मैं हूँ या नहीं, ठीक है, बस इतना ही तो देखना है मुझे। तो ऑलरेडी मेरे पास वो डॉक्यूमेंट है, तो कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो एक और ऑपरेटर फर्दर आपके पास है इन, जो कि कैलकुलेट करके दे देता है आपको एरे और ऑब्जेक्ट दोनों के अंदर। तो इस तरह से सिंटैक्स होता है लिखना। क्या आपको चेक करना है, देखिए, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी अगर आप लॉग्ड इन होंगे तो रिक्वेस्ट डॉट आपके पास यूज़र होगा। अगर रिक्वेस्ट डॉट यूज़र है तो ऑप्शनली, हो सकता है यूज़र ना हो, ऑप्शनली उसमें से डॉट अंडरस्कोर I D निकाल लो। यही तो पुश कर रहे हैं हम सबके अंदर। और किस ऑब्जेक्ट में से देखना है, तो आपको देखना है कहाँ से, आपके पास ये सब्सक्राइबर्स हैं ऑलरेडी, याद है हमारे पास ये सब्सक्राइबर्स हैं, तो कॉपी करके और ये लिख लेते हैं सब्सक्राइबर। अब क्योंकि ये फील्ड है तो इस फील्ड के अंदर भी जाया जा सकता है। डॉलर साइन लगा के आपने ये बता दिया कि ये फील्ड है, ठीक है। और फर्दर क्या करो, डॉट सब्सक्राइबर, क्योंकि हमारा जो मॉडल है उसके अंदर यही तो है सब्सक्राइबर, तो उस फील्ड के अंदर जाके देख लो, वो ऑब्जेक्ट ही तो है, तो उस ऑब्जेक्ट के अंदर जाके देख लो कि ये है या नहीं है। इनका मतलब है प्रेजेंट है या नहीं है, ठीक है। तो ये बेसिक है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, ये कॉम्प्लेक्स नहीं लेंदी है एक्चुअली में, बट एक बार लॉजिक समझ में आ गया तो। बाय द वे ये जो इन है ना, ये एरेज में भी देख लेता है और ऑब्जेक्ट में भी देख लेता है। तो यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट के अंदर जाके देखा है, अगर एरे होता तब भी हम इसको डायरेक्ट ही देते सब्सक्राइबर्स, तो सारे एरे में से ही अपने आप देख लेता। ओके, अब क्या करना है इसके बाद? इसके बाद आपको लिखना है देन और एल्स, कि अगर देन है तो क्या मैं इस, इस सब्सक्राइब के अंदर डालूं, तो उसके अंदर डालिए ट्रू, और अगर फॉल्स है तो क्या करना है, तो आप एल्स में आइए और इसके अंदर डाल दीजिए फॉल्स। तो इसीलिए मैं कह रहा था ये एस डी वन नहीं, थोड़ा सा हायर लेवल की बातें हैं, बट एक बार आपने समझ लिया और इस वीडियो को अगर दोबारा से देख लिया तो आपको काफ़ी काफ़ी आसानी होगी कि इतना भी कॉम्प्लेक्स नहीं था। अब देखिए एक ही बार के अंदर हमने कितनी pipelines लिख दी, अभी और लिखेंगे एक और। पहले हमने यूज़र को मैच करा, उसके बाद हमने फटाफट से काउंट करा कि उसके सब्सक्राइबर्स कितने हैं चैनल के थ्रू, फिर हमने काउंट करा कि आपने कितनों को सब्सक्राइब कर रखा है उसके सब्सक्राइबर के थ्रू, तो हमने यहाँ पे फॉरेन फील्ड यहाँ पे सब्सक्राइबर लिया और उसको भी कैलकुलेट कर लिया, दूसरी पाइपलाइन। तीसरी पाइपलाइन में हमने ओरिजिनल जो यूज़र ऑब्जेक्ट था उसके अंदर हमने दो तीन फील्ड और ऐड कर दिए, is subscribed, subscribers count, channel subscribe to count, तो काफ़ी फील्ड्स ऐड कर दिए। लेकिन अब जो फाइनल चैलेंज है मेरे सामने वो ये है कि अब मुझे एक और पाइपलाइन यूज़ करनी है जहाँ पे मुझे प्रोजेक्ट यूज़ करना है। अब प्रोजेक्ट क्यों यूज़ करना है, तो ये हमारा हो गया डॉलर प्रोजेक्ट। प्रोजेक्ट क्या होता है, प्रोजेक्शन देता है कि मैं सारी वैल्यूज़ को नहीं एकदम प्रोजेक्ट करूंगा वहाँ पे जो भी उसको डिमांड कर रहा है, मैं उसको सेलेक्टेड चीज़ें दूंगा। अब सेलेक्टेड चीज़ें कैसे देते हैं, सेलेक्टेड चीज़ें के अंदर आपको जिस जिस चीज़ को पास ऑन करना है, जैसे फुल नेम, उसके आगे लगा दीजिए वन, बस उसका फ्लैग ऑन कर दीजिए, वो वैल्यूज़ आपके पास हो जाएगी, वरना जो नहीं है वो नहीं होगी। तो आपका जितना मन करे उतनी वैल्यूज़ दीजिए, आपका जितना डिमांड है वहाँ पे, सारी वैल्यूज़ मत दीजिए। सारी वैल्यूज़ देंगे तो क्या ज़बरदस्ती का नेटवर्क ट्रैफिक बढ़ाएंगे, उसका जो साइज़ जा रहा है डेटा का वो बढ़ाएंगे, तो ऐसा मत कीजिए, प्रोफेशनल लोग ऐसा थोड़े ना करते हैं। अब इसको कॉपी पेस्ट करेंगे थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ पे मैं नहीं चाहता कोई मिस्टेक हो। तो ये सब्सक्राइबर काउंट है और इसके बाद ये इस जो भी इतना बड़ा ये चैनल इज़ सब्सक्राइब टू, हो सकता है आपका फ्रंट एंड वाला फ्रेंड बोले कि यार ये थोड़ा सा इसको शॉर्ट करो ना, इतना बड़ा क्या नाम दे रखा है ये, कर देना अगर बोले तो, नहीं बोलेगा तो ठीक है, करेगा काम। <laughs> ठीक है, ये इस सब्सक्राइब फील्ड, और भी जो जो फील्ड है वो दे दीजिए, जैसे कि आ, मुझे पता है कि अवतार भी देना है, तो ठीक है अवतार भी ये लीजिए दे देते हैं। कवर इमेज भी मांगे गई, कवर इमेज ये लीजिए दे दीजिए। ईमेल भी हो सकता है ले, उसको ज़रूरत हो तो दीजिएगा, नहीं हो तो मत दीजिएगा। <laughs> ठीक है, ईमेल ये लीजिए। और कुछ रह गया है क्या? इज़ इज़ सब्सक्राइब भी हो गया है, ऑलमोस्ट हो गया है। कवर इमेज, ईमेल, और कुछ रह गया हो तो वो भी कर देंगे, देख लीजिएगा, देख लेते हैं एक बार। ठीक है, तो हमने क्या क्या भेज दिया है, यूज़र नेम भेज दिया क्या हमने? हाँ, यूज़र नेम भी, यूज़र नेम है, ईमेल है, फुल नेम है, अवतार है, कवर इमेज है, बस इतना ही तो है। Password, refresh token, created at, ये मुझे नहीं भेजने। अगर आपका मन करे कि आपका अकाउंट कब से क्रिएटेड है तो क्रिएटेड एट भी भेज देना, इसमें क्या बड़ी बात है। अच्छा, ये हो गया हमारा काम। अब देखिए हमने कितनी pipelines लिखी, एक एक करके फोल्ड करके देखते हैं। ये सबसे पहले हमने मैच की पाइपलाइन लिखी, फिर उसके बाद हमने लुकअप की पाइपलाइन लिखी, फिर एक और लुकअप की पाइपलाइन लिखी, फिर हमने फील्ड्स ऐड करे और उसके बाद हमने फाइनल प्रोजेक्शन करा। अब देखने में लग रहा होगा कि और बहुत सारा काम कर दिया, बट एक्चुअली मैं इतना भी काम किया नहीं है, बस एक चैनल वैल्यू निकाली हमने। अब ये जो चैनल वैल्यू आती है ना, यहाँ पे होता है थोड़ा सा इंटरेस्टिंग काम। मैं यहाँ पे सभी को रेकमेंड करूँगा जो भी खुद से करके देखना चाह रहे हैं, इस चैनल को एक बार कॉन्सोल लॉग करके देखिएगा। अक्सर इस तरह की चीज़ें आपके सामने भी आएगी जब आपको पता नहीं कि वैल्यू क्या आ रही है, what data type does aggregate returns. तो अगर आपको नहीं पता है इस तरह से तो आप जाके भी देख लीजिएगा, इसमें भी कोई बुराई नहीं है, या फिर आप डायरेक्टली गूगल से भी पूछ लीजिएगा। तो एग्रीगेट, तो यहाँ पे लिखते हैं, तो एग्रीगेट होपफुली आ जाएगा हमारे पास में। ये रहा एग्रीगेट। तो एग्रीगेट आपके पास नहीं, हमें एग्रीगेट की pipelines चाहिए, एग्रीगेट की pipelines. तो बेसिकली मेरा मानना यह है कि एग्रीगेट रिटर्न क्या कर रहा है मुझे, अब मुझे पता तो है बट मैं सोच रहा हूँ यहाँ से दिख जाए तो आपको मिल जाए। ग्रुप स्टेजिंग हो गई ओवर, ठीक है, वैल्यूज़ आ गई, रिटर्न टाइप हमें दिख जाए यहाँ पे कहीं डॉक्यूमेंटेशन पे, तो एक बार हम देख लेते हैं, सर्च कर लेते हैं। ओके, कैन रिटर्न, ठीक है, कैन रिटर्न तो नहीं चाहिए हमें, ये भी नहीं चाहिए। ओके, तो हाँ जी, एग्जाम्पल आउटपुट, हाँ इससे हम देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे तो अच्छा सॉर्ट वगैरह शायद इन्होंने दे रखा है, बट एक्चुअली में आपको आउटपुट कुछ इसी तरह का मिलता है। एक एरे मिलता है जिसके अंदर आपकी वैल्यूज़ है। तो हमारे पास तो एक ही है यहाँ पे, मल्टीपल भी हो सकती है, आपने हो सकता है सिर्फ मैच ही करा है पांच डॉक्यूमेंट, तो आपको एरे मिलता है और एरे के अंदर मल्टीपल वैल्यूज़ हो सकती है। हमारे केस में क्या है, एरे के अंदर हमारे पास सिर्फ एक ही वैल्यू होगी, क्योंकि मैच के अंदर फाइनल देखा एक ही यूज़र है तो एक ही यूज़र का प्रोफाइल मिलेगा। तो हमारे को ये समझना ज़रूरी है कि किस तरह से हमारा आउटपुट डॉक्यूमेंट आ रहा है। अब जितने भी एग्रीगेशन पाइपलाइन है मोस्टली आपको एरे ही रिटर्न करते हैं, बट हमारे लिए जो यूजफुल है वो फर्स्ट ही वैल्यू है, क्योंकि वही तो हमारा यूज़र है। तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से आपका डेटा आ रहा है। अब देखिए चैनल के अंदर अगर आपके पास डेटा ही नहीं है तो भी चेक करना पड़ेगा, हो सकता है मैच ही नहीं हुआ हो, फर्स्ट पाइपलाइन में ही बस हो गया हो काम, बाकी तो कुछ चला ही नहीं हो। तो हमें यहाँ पे चेक करना पड़ेगा कि अगर आपके पास चैनल ही नहीं है तो ऑप्शनली चैनल का लेंथ चेक कर लेते हैं। ठीक है, तो ऑप्शनली ये चेक कर लिया। अगर ये वाला सिचुएशन है तो थ्रो कर दो सीधा एरर। अब यहाँ पे भी ये भी नहीं समझ आ रहा है तो, तो javascript के बेसिक्स बहुत ज़रूरी है जी। आपको गलत ही बैकएंड की सीरीज़ देख रहे हो, आपका javascript अभी भी क्लीन नहीं है। अगर ये इतना सा लाइन नहीं समझ में आ रहा है ना, चैनल क्वेश्चन लेंथ और ट्रूथ ही वैल्यू फॉल्स ही वैल्यू यही नहीं समझ आ रही, तो मैंने तो बहुत अच्छे से बताई थी, आपने नहीं पढ़ी। ठीक है, तो सीधा ही बोल देते हैं चैनल डज नॉट एग्जिस्ट।
एग्जिस्ट, ठीक लिखा है क्या? ठीक ही लिखा होगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब अगर आपके पास वैल्यूज़ आ गई है तो अब देखिए यहाँ पे तो चेक कर लिया कि चैनल की लेंथ है, और अगर लेंथ है तो उसके पास देखिए एरे रिटर्न भी कर सकते हो। फ्रंट एंड वाला थोड़ा सा रोएगा <laughs> पर ठीक है, रोने दीजिए, उसका तो काम ही यही है। अ, तो वो इतना रोए ना, इसलिए हम रिटर्न रिस्पॉन्स ना थोड़ा सा अच्छे से कर देते हैं। अपने ही दोस्त हैं जी फ्रंट एंड वाले भी, हम भी कई बार फ्रंट एंड ही लिख रहे होते हैं, पर इतना भी परेशान नहीं करना चाहिए उनको, तो हम अच्छे से स्टेटस रिटर्न करेंगे। ठीक है, तो ये स्टेटस रिटर्न करना है। वापस से इसको ओपन कर लेते हैं ताकि आपको सेंटर में दिखे सब। ओके, स्टेटस तो हमने 200 रिटर्न कर दिया और जेसन में उसको रिस्पॉन्स हम रिटर्न करेंगे, तो उसको बोलेंगे सीधा कि न्यू एपीआई रिस्पॉन्स। ठीक है जी, एपीआई रिस्पॉन्स में क्या चाहिए आपको, 200 तो हम रिस्पॉन्स देंगे आपको। और आपको हम क्या करेंगे, पूरा डॉक्यूमेंट ऐसे नहीं रिटर्न कर देंगे, चाहे तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट इसका फर्स्ट ऑब्जेक्ट रिटर्न कर देते हैं, जीरोथ वैल्यू। ठीक है, तो थोड़ा खुश रहेगा कि सिर्फ एक ऑब्जेक्ट आया है, उसमें से डेटा पिक पिक करके लगा दूंगा। ठीक है, तो यूज़र चैनल फेच्ड, फेच से लिखा गया, फेच्ड सक्सेसफुली। ठीक है जी, तो ये हो गया हमारा काम। तो इस पूरे वीडियो के अंदर हमने सिर्फ और सिर्फ एक ही कंट्रोलर लिखा है, बट ये एक ही इसलिए लिखा क्योंकि आपको पता होना चाहिए किस तरह से हमने डिटेल है, काफ़ी आपने डिटेल पढ़ा है इसके अंदर। अ, वैसे तो अभी हम एक और काम करेंगे, अगर आपने गौर से देखा हो तो हमारे पास में एक और टैब है यहाँ पे फन करने के लिए, गेट यूज़र्स हिस्ट्री। तो हिस्ट्री बटन पे क्लिक करेगा तब उसको सारे वीडियोस चाहिए, क्योंकि अगर आपको याद हो तो हिस्ट्री के अंदर हम क्या डाल रहे थे, सारे के सारे ऑब्जेक्ट्स डाल रहे थे इस वीडियो के। तो अगर इसने क्लिक करा है तो वो सारे के सारे देने पड़ेंगे उसको, तो वो भी कैसे करेंगे वो भी हम देखेंगे इस वीडियो में, नहीं ज़्यादा हो जाएगा। तो अभी के लिए हो सकता है आपको इसको दोबारा से देखना पड़े। अच्छा, यहाँ पे पता है आपके पास शेयरिंग के लिए बहुत नॉलेज है। अब अब आप शेयर करिए इस वीडियो को भी, साथ में जितना भी हमने यूज़ करा है ना उस पर आप एक दो दो चार चार लाइन का आर्टिकल्स भी लिख सकते हैं, मतलब एक ही आर्टिकल में सेक्शंस बना के लिख सकते हैं। जैसे सबसे पहले पाइपलाइन क्या होती है ये लिखिए, एग्रीगेशंस में आपने क्या सीखा है वो लिखिए, और उसके बाद आप मैच का पूरा डिफाइन करके लिख सकते हैं, लुकअप का डिफाइन करके लिख सकते हैं, फर्दर ऐड फील्ड्स को आप लिख सकते हैं। यहाँ पे हमने जैसे कंडीशन, साइज, इन, ये अपने आप में ऑपरेटर्स हैं, इनको पढ़ने के लिए लोग बाग कई बार दो दो चार चार क्लासेस लगाते हैं, बट मुझे लगता है प्रैक्टिकल में जल्दी समझ जाते हैं। प्रोजेक्ट्स, इन सब पे आप आर्टिकल लिख सकते हैं। और सबसे ज़रूरी बात, Mongodb को ट्विटर पे और लिंक्डइन पे टैग करिएगा कि यार इतना अच्छा कंटेंट पढ़ा रहे हैं आपने, अभी तक हमें स्पॉन्सरशिप क्यों नहीं दी, नहीं तो चाहिए थे ना। तो प्लीज़ आर्टिकल लिखिएगा और ये वीडियो भी वहाँ पे शेयर करिएगा। बाकी मजाक की बातें अपनी तरफ, पर ये ज़रूर करिएगा, इससे आपको क्या है काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलेगी, आपको थोड़ा सा क्लैरिटी आएगी। वीडियो को एटलीस्ट दो से तीन बार देखिएगा, थोड़ा सा ज़्यादा है इसके अंदर मटीरियल, इंटेंसिव है।
बट होपफुली काफ़ी हमने चाय पीते पीते आराम से सीख लिया होगा। तो बस यही एक कहानी थी हमारी छोटी सी। वीडियो के अंदर काफ़ी एफर्ट लगा है, दो दो तीन तीन बार रिकॉर्ड हुआ है, काफ़ी डिस्कशन हुआ मेरा इस वीडियो के रिगार्डिंग कि यार कैसे रिकॉर्ड करें, क्या और समझा सकते हैं, फिर फाइनली ये वीडियो आया। तो इस एफर्ट को प्लीज़ वेस्ट मत जाने दीजिएगा, शेयर करिएगा वीडियो को, और बाकी तो चल मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, और chai aur Code को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है।